Hello friends, welcome to my Chand study point. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन से जो एसएससी रेलपथ जेई एसएससी सेक्शनल के द्वारा निरीक्षण किया जाता है उसको अच्छे से और डिटेल से समझेंगे, क्योंकि देखिए इससे लगभग आपको चार से पाँच क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, चेंज भी हुआ है करेक्शन स्लिप फाइव। यदि आप लोग अच्छे से नहीं पढ़े होंगे तो chand study app डाउनलोड करके वहाँ से करेक्शन स्लिप पाँच को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे देखिए, जहाँ 110 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक गति वाले मार्ग तथा बहुल लाइनों वाले मार्ग में प्रभारी एसएससी रेलपथ लूप लाइन यार्ड समेत पूरा खंड का जो निरीक्षण करेगा दो महीने में एक बार करेगा। देखिए करेक्शन स्लिप फाइव में दो माह कर दिया गया है, तो इसे सुधार लीजिएगा। अगले प्रश्न है कि जेई एसएससी रेलपथ सेक्शनल के द्वारा लूप लाइन और यार्ड समेत पूरा खंड को जो है पंद्रह दिन में एक बार निरीक्षण करेगा। यहाँ करेक्शन स्लिप फाइव आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे एडियन का भी पैराग्राफ चेंज किया गया है। अब मैं तो आपको एसएससी जो है सेक्शनल का पैराग्राफ 106 पैराग्राफ से बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए करेक्शन स्लिप फाइव है, यहाँ पे दो माह में कर दिया गया है। दो माह आप लोग देख रहे होंगे, दो माह इसे कर दिया गया है और जेईएसएससी का फोर्टनाइट ही इसे चेंज नहीं किया गया है। अन्य मार्ग यदि हो, यहाँ पे देखिएगा ये पैदल निरीक्षण की बात हो रही है, पहला नंबर यानी पैदल निरीक्षण की बात हो रही है। यदि अन्य मार्ग है तो प्रभारी एसएससी रेल पर जो है लूप लाइन और यार्ड समेत पूरा खंड को एक वर्ष में एक बार जो है निरीक्षण करेगा। और यदि जेईएसएससी सेक्शनल की बात हो तो लूप लाइन और यार्ड समेत पूरा खंड का जो निरीक्षण है छः माह में एक बार करेगा। तो इसे आप लोग याद कर लीजिए। देखिए यदि आपको याद ना हो तो रिपीटेड सुनते रहिए, उससे जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको याद हो जाएगी। अब ट्रॉली निरीक्षण जो है एसएससी जेई पीवे के द्वारा ट्रॉली निरीक्षण, ट्रॉली निरीक्षण में पैदल निरीक्षण के सभी मदों की जो है सभी मदों की जांच। यहाँ देखिए 110 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक गति वाले मार्ग या बहुल लाइनों वाले मार्ग, प्रभारी एसएससी रेलपथ स्वतंत्र पुश मोटर ट्रॉली या सहायक मंडल इंजीनियर या मंडल इंजीनियर के साथ तीन माह में एक बार करेगा। यहाँ देखिए सभी के साथ जो है तीन महीने एक बार जो है करेगा, इसे रोटेशन बेस भी बोलते हैं। जेईएसएससी रेलपथ सेक्शनल का जो है यहाँ पे प्रवासित नहीं किया गया है। यहाँ पे देखिए सभी प्रकार की ट्रॉली का निरीक्षण जो है ब्लॉक प्रोटेक्शन में ही होना चाहिए। अन्य मार्ग को जो है जिसे अदर रूट्स बोलते हैं, वहाँ प्रभारी एसएससी रेलपथ जो है लूप लाइन या आठ समेत पूरा खंड को दो महीने में एक बार जो है निरीक्षण करेगा। यदि जेईएसएससी रेलपथ सेक्शनल की बात करें तो लूप लाइन और यार्ड समेत पूरा खंड को पंद्रह दिन में एक बार निरीक्षण करेगा। सेक्शनल देखिए दोस्तों, आपके सेक्शन में हो सकता है कि स्पेशल जेई ना हो, देखिए यहाँ पे स्पेशल जेई रहता है, सेक्शनल जेई रहता है, तो इस पे कन्फ्यूजन आप लोग ना हो। तीसरा कोई देखिए ब्रेक यान या पिछली खिड़की से निरीक्षण करना हो जब पेट्रोलिंग के दौरान होता है। देखिए यहाँ प्रभारी एसएससी रेलपथ जो है लोको ब्रेक यान या पिछली खिड़की से पंद्रह दिन में एक बार जो है निरीक्षण करेगा। यहाँ एसएससी रेलपथ की बात हो रही है, जो इंचार्ज जिसे बोलते हैं। जेई एसएससी यहाँ रेल पर जो सेक्शनल आपका जेई होता है जिसे सेक्शन दिया जाता है वो माह में एक बार जो इससे निरीक्षण करेगा। अब यहाँ समपार निरीक्षण की बात देखिए, समपार निरीक्षण जो है एडीएन तो छः माह में एक बार करता है, लेकिन यहाँ जे एस एस सी सेक्शनल जो है सभी समपार फाटक को माह में एक बार जो है रोटेशन बेसिस पर जो है निरीक्षण करेगा और सभी टूल को तो जांच करेगा ही, निरीक्षण करेगा। तो यहाँ वक्र देखिए, वक्र में यदि दो डिग्री से अधिक के ज़्यादा का वक्र हो तो जो सेक्शनल जेई होता है छः महीने में एक बार करेगा, और यदि दो डिग्री से कम का वक्र हो तो मैं वर्ष में जो है एक बार निरीक्षण जो है सेक्शनल जेई जो है आपका करेगा। यहाँ पॉइंट एंड क्रॉसिंग देखिए, छठे पॉइंट है point and crossing. Point and crossing में देखिए पैसेंजर रेलिंग लाइन पर जेई एसएससी रेल पर जो सेक्शनल है तथा प्रभारी एसएससी रेलपथ के साथ चक्रानुक्रम यानी रोटेशन बेस पर तीन माह में एक बार जो है निरीक्षण करेगा। यदि अन्य लाइन या यार्ड हो तो जेई एसएससी सेक्शनल जो है प्रभारी एसएससी रेलपथ के साथ छः माह में एक बार निरीक्षण करेगा। L W R S C G के देखिए, L W R S C G में सेक्शनल जो है वो रोटेशन बेस पर जो है पंद्रह दिन में एक बार निरीक्षण करेगा। यदि सबसे अधिक गर्मी और सबसे अधिक ठंड वाले दो महीने में जे एस एस सी रेल पर सेक्शनल के द्वारा जो है रोटेशन बेस पर पंद्रह दिन में एक बार होगा। और सबसे अधिक गर्मी और सबसे अधिक ठंड वाले महीने में जो मंडल इंजीनियर और मंडल इंजीनियर द्वारा जो है वरिष्ठ मंडल इंजीनियर द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। अन्य महीनों में देखिए जे एस एस सी जो रेलपथ सेक्शनल होता है प्रभारी एस एस सी रेलपथ के साथ दो महीने में एक बार जो है निरीक्षण करता है। अब पुल और ट्रैक का निरीक्षण देखिए, पुल और यदि ट्रैक का निरीक्षण करना हो तो प्रभारी एसएससी रेलपथ द्वारा पुल पहुंच मार्ग के ट्रैक का निरीक्षण मानसून से पहले निर्धारित माह यानी वर्ष में एक बार होता है। कब? तो मानसून से पहले होता है। और चैनल स्लीपर यदि रहे देखिए प्रभारी एसएससी रेलपथ जे एसएससी रेलपथ सेक्शनल के साथ रोटेशन बेस पे छः माह में एक बार जो है होता है। अब एटी वेल्डिंग स्थल देखिए, जहाँ एटी वेल्डिंग किया जाता है वहाँ जे एसएससी सेक्शनल का तो परिभाषित नहीं है, लेकिन जो प्रभारी एसएससी रेलपथ है कम से कम एक महीने में प्रत्येक वेल्डिंग टीम के साथ जो है निरीक्षण करेगा। यूएसएफडी परीक्षण की जांच देखिए, जो यूएसएफडी परीक्षण होता है उसकी जांच जो है मासिक जो है प्रभारी एसएससी रेलपथ द्वारा नियमित ट्रॉली निरीक्षण के दौरान कम से कम दो घंटा जो है करना चाहिए। अब रात्रि निरीक्षण, यहाँ पे देखिए रात्रि निरीक्षण है तो प्रभारी एसएससी रेलपथ द्वारा माह में जो है एक बार रात्रि जो है निरीक्षण होता है।
अब मानसून गश्त की बात करें, देखिए मानसून गश्त जो है प्रभारी एसएससी रेलपथ के द्वारा माह में एक बार होता है और सेक्शनल के द्वारा गाड़ी के द्वारा पंद्रह दिन में एक बार होता है। और ट्रॉली निरीक्षण जो है प्रशासन द्वारा निर्धारित अनुसूची के अनुसार ही होगा ट्रॉली का निरीक्षण। तो याद कर लीजिए आप लोग, माह में एक बार जो एसएससी के द्वारा किया जाता है और जेई सेक्शनल के द्वारा पंद्रह दिन में एक बार किया जाता है। गर्मी की पेट्रोलिंग के जो निरीक्षण होगा प्रभारी ऐसे शुरू किए जाने पर ट्रेन पुश ट्रॉली या मोटर ट्रॉली के द्वारा दिन में जो है एक माह में एक बार किया जाता है। देखिए ये चीज़ आप लोग जो है याद रखिएगा, बारह बजे से लेकर सोलह बजे के बीच ही जो है दैनिक पेट्रोलिंग की जांच जो है किया जाना चाहिए। जो गश्त, गर्मी की गश्त की पेट्रोलिंग होता है तो ये समय पूछ देता है कितने बजे किया जाता है। और रात्रि फुट देखिए बारह बजे से चार बजे के बीच जो है निरीक्षण होना चाहिए। तो रात्रि का जो निरीक्षण होता है एसएससी रेलपथ और जेएसएससी सेक्शनल के द्वारा माह में एक बार जो है होता है। इसमें सभी को जांच किया जाता है, चाहे गेटमैन हो या पेट्रोलमैन हो। पुल का निरीक्षण देखिए, पुल का निरीक्षण प्रभारी एसएससी रेलपथ द्वारा सभी पुल का निरीक्षण भारतीय रेल पुल नियमावली में उल्लेखित प्रक्रिया और अनुदेश के देखिए जो ब्रिज मैनुअल है उसके अनुसार होता है, यानी वर्ष में एक बार जो है मानसून से पहले किया जाता है। और यहाँ सुरंग की बात करें तो सुरंग देखिए वर्ष में एक बार प्रभारी एसएससी यानी इंचार्ज के द्वारा किया जाता है और मानसून के बाद सभी टनल का निरीक्षण भारतीय रेल पुल नियमावली यानी मैनुअल ब्रिज का जो मैनुअल है उसके अनुसार जो है किया जाता है। यहाँ कटिंग की बात करें, देखिए कटिंग का जो निरीक्षण होता है वो एसएससी द्वारा जो है मानसून के तुरंत बाद और जेएसएससी रेल पर सेक्शन द्वारा मानसून के पहले वर्ष में एक बार किया जाता है। निजी साइडिंग जो प्राइवेट साइडिंग लाइन होता है वहाँ प्रभारी एसएससी रेल पर जो छः महीने में एक बार उसे निरीक्षण करता है और सेक्शनल के द्वारा देखिए तीन माह में एक बार होता है जो प्राइवेट साइडिंग का निरीक्षण होता है। भूमि सीमा और अतिक्रमण का निरीक्षण, देखिए क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाएगा जो रेलवे की भूमि सीमा का जो रखरखाव होता है वो किसके द्वारा होता है, तो पीवे के द्वारा होता है। इसे आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ भूमि सीमा देखिए वर्ष में एक बार निरीक्षण करना चाहिए, अतिक्रमण तीन महीने में एक बार करना चाहिए। बीस नंबर देखिए टॉपिक है कि पार्श्व नाली, जलग्राही नाली और पुल के जलमार्ग को वर्ष के शुरुआत से पहले देखिए मानसून से पहले वर्ष में एक बार किया जाता है और जेएसएससी सेक्शनल के द्वारा वर्षा से पहले यानी अप्रैल माह में वर्ष में एक बार किया जाता है। टीआरसी ओएमएस के साथ जाना यानी प्रभारी एसएससी प्रत्येक रन के साथ जो है इसे करेगा। छोटी ट्रैक मशीन का जो निरीक्षण होता है वो प्रभारी एसएससी रेल पर तीन महीने में एक बार करेगा, जिसे स्मॉल ट्रैक मशीन बोलते हैं, छोटी ट्रैक मशीन। तो ये सब काफ़ी जो है हाईलाइटेड टॉपिक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए सैंड हम्प का और डेड हम्प का निरीक्षण, ये सब पूछता है क्वेश्चन। इसे प्रभारी एसएससी रेलपथ और जेएसएससी रेलपथ सेक्शनल के द्वारा सभी सैंड हम्प और डेड हम्प चक्रानुक्रम एक माह में एक बार इसे निरीक्षण किया जाना चाहिए। यार्ड लाइनों का निरीक्षण देखिए छः माह में एक बार सेक्शनल के द्वारा किया जाना चाहिए, छः माह में एक बार किया जाना चाहिए। तो निश्चित तौर से यदि आपको पढ़ने से ना याद हो तो आप सुन के जो इसे याद कर सकते हैं और ये सब आप चांद स्टडी से डाउनलोड कर सकते हैं आराम से। App Chand study app download कर लीजिए, वहाँ से आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं।